10वीं गणित अध्याय 8 का अगला सवाल है। अब इससे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। अब हम शुरू करते हैं हमारा अगला सवाल। ये सवाल भी है प्रश्नावली 8.3 का। तो इस सवाल को देखते हैं हम। सवाल है, यदि ए, बी और सी त्रिभुज ए बी सी के अंतःकोण हो तो दिखाइए कि साइन बी प्लस सी बटे दो बराबर कॉस ए बटे दो। तो इसमें हमारे पास सबसे पहले क्या दे रखा है कि ए, बी और सी त्रिभुज ए बी सी के अंतःकोण है। तो सबसे पहले हम इसी लाइन को लिखेंगे, चूंकि ए, बी और सी त्रिभुज ए बी सी के अंतःकोण हैं, इसलिए देखो अगर ए बी सी किसी त्रिभुज के अंतःकोण है तो हम जानते हैं कि त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग कितना होता है, 180 डिग्री होता है। तो त्रिभुज के तीन कोण कौन कौन से, एक तो ए, एक बी और एक सी। इन तीनों का योग, योग मतलब हमने सबके बीच में लगा दिया प्लस, तो इन तीनों का योग होता है कितना, 180 डिग्री, क्योंकि त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग होता है 180 डिग्री, इसलिए हमने तीनों को जोड़ के बराबर में लिख दिया 180 डिग्री। अब B plus सी को तो हम यहीं रहने देंगे और इस A को बराबर के पीछे ले आएंगे, तो बराबर के पीछे 180 डिग्री तो पहले से है ही, और इस A को भी पीछे जब लाएंगे तो ये प्लस ए की जगह माइनस ए हो जाएगा। अब जो हमें सिद्ध करना है उसका एल एच एस लेंगे, तो एल एच एस हमारे पास दिया है साइन बी प्लस सी बटे दो, ये एल एच एस है, उससे आर एच एस लाना है कॉस ए बटे दो। तो अब हम इसमें साइन को ऐसे ही लिखेंगे और b plus सी की जगह पे b plus सी का मान रख देंगे। b plus सी का मान हमारे पास कितना है, 180 डिग्री माइनस ए, तो इस b plus सी की जगह लिख देंगे 180 डिग्री माइनस ए और बटे में है हमारे पास 2। अब अगले स्टेप में हम साइन को ऐसे लिखेंगे और ये जो 2 अभी 180 माइनस ए पूरे के बटे में लिखा हुआ है ये 2, तो अब हम इस 2 को दोनों के बटे में अलग अलग लिख लेंगे, मतलब 180 डिग्री के बटे में 2 अलग लिख देंगे और माइनस ए के बटे में अलग से 2 लिख दिया। तो इस 2 को हमने दोनों के बटे में अलग अलग लिख दिया। अब आगे इसमें दो से 180 तो काट देंगे हम, दो नमक की अट्ठारह और ज़ीरो ऐसा का ऐसा, मतलब क्या बचा हमारे पास, साइन यहाँ तो बचा 90 डिग्री और माइनस में है ए बटे दो। अब यदि हम इसको साइन नब्बे माइनस ए बटे दो को ए बटे दो नहीं पढ़ते हुए यदि हम सिर्फ ए पढ़ लें तो साइन नब्बे माइनस ए के लिए सूत्र क्या होता है, साइन नब्बे माइनस ए का सूत्र ये होता है साइन नब्बे माइनस ए बराबर कॉस ए। मतलब इस साइन नब्बे माइनस ए को हम क्या लिख सकते हैं, कॉस ए। तो ए नहीं है हमारे पास, कितना है, ए बटे दो है, तो ए बटे दो लिख देंगे। तो हमारे पास आया कॉस ए बटे दो और आर एच एस में हमको यही लाना था कॉस ए बटे दो, तो एल एच एस लेके चले थे उससे आर एच एस आ गया है, तो हम यहाँ लिख देंगे बराबर आर एच एस। तो एल एच एस से आर एच एस आया है इसलिए हम क्या लिख सकते हैं कि एल एच एस और आर एच एस बराबर है, मतलब एल एच एस बराबर है आर एच एस के। तो इस तरह से हमारा ये सवाल सिद्ध हो गया। और हमने यहाँ सूत्र कौन सा इस्तेमाल किया था, सूत्र इस्तेमाल किया था साइन नब्बे डिग्री माइनस ए बराबर कॉस ए का।